राधे राधे सबको। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। तो आज सुबह की शुरुआत बहुत ही अच्छी होती है, अच्छे से मौसम के साथ, सुहाने से मौसम के साथ, अच्छी से गुलाब के फूल भी खिले हुए थे तो देखने में बहुत अच्छा लग रहा था। मैंने दाने वगैरह दे दिए थे देख के। मौसम भी अच्छा हो रखा है और ये दाने चुगते हुए कबूतर तो और भी अच्छे लगते हैं। तो आ गई हूँ किचन में, बच्चों की छुट्टियाँ स्टार्ट हो गई हैं, एग्ज़ाम ख़त्म हो गया है, तो उनकी खुशी के लिए आज पार्टी करते हैं। तो पार्टी में क्या बनने वाला है? पार्टी में बनने वाला है ऑफ कोर्स बच्चों का स्पेशल पास्ता। तो उसके लिए मैंने अपने कटर को ब्लेड चेंज कर दिया है और शिमला मिर्च तीनों कलर के, लाल, पीली, हरी, तीनों कलर की शिमला मिर्च काट ली है। प्याज ऑलरेडी कट किए हैं, तो बिल्कुल इस तरीके से चौकटे चौकटे दिखने में भी अच्छे लगते हैं और सुंदर भी लगता है। मैंने बॉयल होने के लिए पहले पास्ता रख दिया था, ये लगता है बॉयल हो गया है। तो अभी प्याज कट कर लेते हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में और उसके बाद कढ़ाई चढ़ाते हैं। आप लोग पास्ता कैसे बनाते हो तो ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। फिर मैंने बटर डाल दिया है, इधर पास्ता को मैंने ड्रेन कर लिया है और ठंडे पानी में इसको डाल दिया है ताकि वो एक दूसरे से चिपके नहीं। इस तरीके से करने से पास्ता एक दूसरे से चिपकता नहीं है। फिर प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज को अच्छे से फ्राई कर लिया। इतनी सारी सॉसेज इसमें यूज़ करनी हो रही हूँ मैं, थोड़ी थोड़ी। सबसे पहले शिमला मिर्च उसमें फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा दे के। फिर उसके बाद जितने भी सीजनिंग के लिए सोया सॉस है, सालसा है और टमाटो केचप है वगैरह डाल दिया है मैंने। शेजवान चटनी भी डाल दिया, थोड़ा सा चीनी भी डालें, उससे टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो तीखा नहीं होगा तो थोड़ा मेयोनीज़ डाल के मैंने पास्ता इसको डाल दिया है, बिल्कुल अच्छे से मिला लिया है। ये रेडी हो रहा है किस लिए? ये रेडी हो रहा है आज बच्चों के लिए हम मम्मियों ने पार्टी रखी है, तो उसके लिए मेरा मैक्रोनी तैयार हो गया। मैं खुद तैयार होने के लिए चली गई हूँ। तैयार हो के फिर हम चल रहे हैं जहाँ पार्टी होने वाली है, यानी कि दूसरी पड़ोसी में, दूसरी भाभी के घर। तो हम वहाँ पहुँच जाते हैं। वहीं पे सारे बच्चों को भी हमने बुलाया था मम्मियों के साथ। तो ये मॉम्स एंड किड्स पार्टी है, खुशी है हमारे बच्चों ने अच्छे से एग्ज़ाम दे दिया। और एग्ज़ाम के बाद ना सबसे ज़्यादा खुशी अगर किसी को होती है तो मम्मियों की होती है। क्यों मैं सही बोल रही हूँ ना? तो आप लोग को कैसा लग रहा है बच्चों के एग्ज़ाम के बाद? फिर हमने थोड़ी बहुत बातें की और यहाँ बातें चल रही हैं, क्या ही चल रहा है। ये वन के सब्सक्राइबर जल्दी पूरे हो गए हैं तो सब मेरे से पार्टी मांग रहे थे। तो थैंक यू सो मच मेरे वीडियो को इतना प्यार देने के लिए सबको। और कोई नए हैं तो वो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा अगर वीडियो पसंद आए तो। ग्रीनरी हमारी टाउनशिप में बहुत ज़्यादा है और देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। हमारा शहर है ही इतना खूबसूरत। तो जिन भाभी के घर में आए हैं उनकी थोड़ी कलाकारी दिखा देते हैं। उनकी कलाकारी बहुत ही अच्छी है। उन्होंने अपने वॉल पे मधुबनी पेंटिंग भी कर रखा है।
उसके बाद हम सबने एक एक डिश बना के लाए थे और ये हमने बच्चों के लिए केक बनाया, चॉकलेट केक, बट उसमें हमारा जो पिंक है ना स्ट्रॉबेरी, हमने डेकोरेशन के लिए किया था। फिर सारे ने कुछ कुछ बना कर लेके आए थे, फिर हम लोगों ने थोड़ी मस्ती की और उसके बाद बच्चे बच्चे में तो एक ही बच्चा दिख रहा है जो डॉल हाउस में खेल रहा है और बाकी बच्चे का है, मुझे लगता है इस टेंट हाउस में है। तो टेंट हाउस को खोलते ही तीनों बच्चे इसमें नज़र आने वाले हैं और ये रहे सब हाय हेलो करके हमने भाभी ने बेड के ही ऊपर टेंट लगा दिया ताकि बच्चे थोड़ा एंजॉय कर सके टेंट हाउस को घर में ही। नीचे रख देने पे क्या होता है ना कि फिर हम लोग को क्लीनिंग करने में दिक्कत होता है, तो एक एक्स्ट्रा बेड पे हम रख सकते हैं।
I will show you. Eh, If this one came here and I do uh, and I this one came here and I do or this one came here and I came here.
Yummy सा केक, चॉकलेट केक जिसमें स्ट्रॉबेरी डेकोरेशन हो रखी है और छोले भी बने हैं, बहुत सारी चीज़ें बनी हैं। सबसे पहले बच्चों को निकाल के दे देते हैं ताकि बच्चे अपनी बातें करते हुए एंजॉय कर सके, खा पी सके। फिर हमने सबको प्लेट लगा के दे दिया, यहाँ बच्चे बैठ गए खाने को लिए। और खाने में क्या क्या है, बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं क्योंकि क्या है कि एग्ज़ाम का भी टेंशन चला गया है और हम मम्मियों की डांट भी नहीं पड़ रही है। तो छोले बने हैं, छोले के साथ हमने वेज टिक्की बनाई, आलू टिक्की नहीं है ये, वेज टिक्की और मैक्रोनी हो गया, केक हो गया और क्या ही चाहिए बच्चों को फेवरेट। और उनके साथ साथ थोड़ा चॉकलेट्स वगैरह भी हो गए। फिर छोले और टिक्की थी तो हमने उसका टिक्की चाट बना के खा लिया। तो अगर व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय।